हे गाइस वेल्कम बैक मैं यूटुब चैनल लवली किचन गारडन कैसे हैं आप यहो बच्चे होंगे चलिए आज मैं आपको कुछ विंटर की गारडन केर टिप्स देती हूं गाइस विंटर में फूल के साथ सब वेजिटेबल्स भी बहुत ही अच्छे से ग्रो होते हैं गम सब्सक्राइब आज मैंने अजने कुछ बाक अबनकम गाइगया को जाम आऔर सब्सक्राडन के साओं में ृद्ध भी शोनल इस जान्यान बा स्ब्सक्राइब कर दो आज मांने गश्यायम्स ओंलिया तिवां में अजने विंफार में ज़्या है एंनाइद्रम क्या मैं कि द मुर्जाया हुआ है ये मारकेट से खरीदे हुए पौधे हैं जिसnu कहीं मैंने लगा है विए कल के आए हुए पधे मुर्जा गये थे अभी मैंने लगा दिया है पानी भी टीक हजाएंगी यह बीचन वेच से बनाई हुए खाइज ते बीस मानidity मिला इस भोरी में लगाया है ये काफी बड़ा पॉट की तरह है तो इसमें मैंने दो गोभी के पौधे और दो मिर्च के पौधे लगाए हैं ये देखिए सबजी रखने वाले टोकरी है तो सबजी रखने वाले टोकरी से मैंने इसमें देखिए ये लगा दिया एक गोभी लगा दिया और एक म यह बहुत ही ज्यादा उपजाओ मिल्ती है मैंने जो भी मिल्ती बनाया थी वह पोस्ट बनाया था वह मैंने आपको दिखाया ही था यह मटकी में भी देखिए पौधे लगा रखे हैं यही शारे वेज़िटेबल से मटकी का साइज अब देखे सकते हैं काफी बड़ा है और इनना सर्फ वेज़िटेबल मैंने फ्रूट भी लगा रखे हैं फ्रूट के प्लांट वे दिखिए उपर से मैंने प्रून कर दिया था और नीचे से आप ब्रांच पर देख सकते हैं नहीने ग्रोथ हो रही है और यह यहां पर देखिए और मैंने कुछ दिन पहले ही फटि है यह भी बहुत है अच्छे से है और मेरे इंग्लिश रोज में भी फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गया है मैंने लेला मजनु की कटिंग लगाई थी रेत में लगाई थी और यह कटिंग सर्वाइब हो गई है मैं 19 तारीक अपने माई के चले जाओंगी तो यह सारे होंगे तो भी उसकी वीडियो की वीडियो की अपडेट आपको दूंगी तो आज की वीडियो में बस किता है नेक्स वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक कि लिए भाई है व्यों नाइस टे